नमस्कार किसान भाइयों, किसान परिवार यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, किसानों से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण न्यूज़, प्याज एवं अन्य सभी प्रकार की सब्जी व अनाज मंडियों के ताज़ा भाव पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएँ। किसान भाइयों, यह हमारा चैनल स्पेशल किसान साथियों के लिए ही है। इस पे किसानों से जुड़ी हुई और मौसम की खबरें ही आपको सबसे पहले मिलेंगी। तो चलिए किसान भाई, देखते हैं प्याज भविष्य 2020 के बारे में। हमारे बहुत से साथियों के कमेंट्स आ रहे थे कि क्या प्याज के भाव बढ़ सकते हैं और अगर भाव बढ़ेंगे तो कब तक बढ़ेंगे और कितने भाव जा सकते हैं। किसान भाइयों, आप जानते हैं लॉकडाउन कोरोना की वजह से पूरे देश की अर्थव्यवस्था चौपट हो चुकी है। हमारे देश की नहीं, दुनिया के तमाम देशों की अर्थव्यवस्था बिल्कुल ही जो है हम कह सकते हैं नीचे आ गई है और इसी कारण हमारे किसान साथियों को भी जो है वो अपनी अनाज और सब्जियों के भाव नहीं मिल पा रहे हैं। बात करें प्याज की स्पेशल तौर पे तो किसान भाइयों आप जानते हैं अब की बार प्याज के रेट काफ़ी कम मिल पा रहे हैं किसान भाइयों को। लेकिन किसान भाइयों आने वाले टाइम में प्याज के रेट बढ़ने की पूरी संभावना है, क्योंकि केंद्र सरकार ने पहले प्याज के निर्यात पर जो रोक लगाई थी, सरकार ने 15 मार्च से प्याज निर्यात की रोक हटा दी थी, यानी 15 मार्च 2020 से प्याज का निर्यात शुरू हो जाना था। और अगर किसान भाइयों प्याज का निर्यात शुरू हो जाता तो देश में प्याज के रेट बढ़ जाते, लेकिन लॉकडाउन कोरोना की वजह से देश से न तो निर्यात हो पाया, तो किसान भाइयों इसकी वजह से प्याज के रेट नहीं बढ़ पाए। अब किसान भाइयों जैसे ही देश से लॉकडाउन हटेगा तो प्याज के जो रेट है वो बढ़ने की पूरी संभावना है। हम कह सकते हैं लगभग निन्यानवे परसेंट प्याज के रेट ज़्यादा जाएंगे, क्योंकि लॉकडाउन हटने के बाद घरेलू मार्केट में भी जो है प्याज की खपत ज़्यादा होगी और उसके साथ साथ निर्यात जो है वो होगा, तो निर्यात होने के कारण जो है प्याज के रेट बढ़ेंगे। तो केंद्र सरकार ने निर्यात को अनुमति दे दी थी। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने सोमवार को कहा कि सरकार किसानों के हित में 15 मार्च से प्याज निर्यात की अनुमति दे रही है, लेकिन किसान साथियों लॉकडाउन की वजह से निर्यात नहीं हो पाया। महाराष्ट्र के नासिक जिले के कई हिस्सों में प्याज के घटते दाम को लेकर किसानों ने विरोध किया था, जिसके बाद से ही सरकार ने यह किया था। प्याज का औसत मूल्य किसानों को पहले चौदह सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल मिल रहा था और अभी लगभग आठ सौ से लेकर के चौदह सौ रुपये तक पूरे देश में प्याज का रेट मिल पा रहा है, जो कि बेहद कम है। तो किसानों साथियों, अब प्याज के भाव की अगर बात करें तो देश में लॉकडाउन हटने के बाद लगभग दो या तीन महीने में प्याज के रेट बढ़ेंगे। तो अगर आपने प्याज को स्टोर करके रखा है तो किसान भाइयों आप बिल्कुल चिंता मत कीजिएगा, प्याज के रेट ज़रूर बढ़ेंगे। फिलहाल के जो रेट हैं उससे कहीं ज़्यादा प्याज के रेट जाएंगे, जैसा कि हर बार जाते हैं। तो देश में लॉकडाउन हटने की देरी है, उसके बाद निर्यात भी होगा और साथ में घरेलू मार्केट में भी उसकी प्याज की जो मांग है वो बढ़ेगी। तो किसान भाइयों ये आज की खास अपडेट थी प्याज को लेकर। आपको क्या लगता है प्याज के रेट को लेकर? तो और प्याज के रेट जो है वो किसान भाइयों निर्यात पर काफ़ी डिपेंड करते हैं, क्योंकि पहले सरकार ने निर्यात पर रोक लगा दी थी, अब वो रोक हटने के कारण निर्यात होगा और घरेलू मार्केट में भी मांग बढ़ेगी तो प्याज के रेट आगे बढ़ेंगे। तो ये आज की खास अपडेट थी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने साथियों के साथ और इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।